मा घटा रानी मंदिर जाने का रास्ता अभी बरसाथ का सीजन लग चुका है क्योंकि सावन लग चुका है तो सभी लोग देखने के लिए आ रहा है तो आज आपका भाई आपको भी घटा रानी घुमाने वाला है बहुत ही अच्चा देख सकते इधर के दिरिश्चे आप लोग को देखने के लिए मिल जागा भई मैं तो सोच रहा था कि यहां पर दुकान वगेरा नहीं होगा क्योंकि यह जंगल के बीच पर इस्तित है तो भई यहां पर देख सेथे हैं चाय कोफी वगेरा भई बहुत सारे खाने पीने का समान फासूट वगेरा सब चीज मिल जाता है यह चीज मेरे को अच्छा लग जाएगा भी यह भी आम लोग जैस्ट अब आगे निकलते हैं और आगे का दृष्ट आपको दिकाता है भी आजी हमें बता रहे थे कि यहां से वाओ मीटर के अंदर में हम लोग को भई मिल जाएगा तो फिलहाल हम लोग आगे बढ़ते जा रहे हैं और यहां पर देख सकत हैं बहुत सारे सौब्स होगे रहा हैं मैं तो सोच रहा था कि जंगल इलाका है तो यहां पर कुछ नहीं मिलेगा खाना पीने का समान हो अगेरा नहीं मिलेगा ऐसे करके मतलब मैं सोच रहा था हूँ और यहां का भेड़ देखकर मेरे को लगने लग गया है कि मैं यहां पर पहुंच चुका हूं और देखने वाला हूं और मेरे को मतलब एकदम से एकसाइटमेंट हो रहा है वह क्योंकि मेरा फर्स्ट टैम है तो मैं पहली बार आया हूं तो भई इधर से देखूं पहले पहले आपको यहां से दिखा देता हूं निचे को ओओ इस प्रतीमा नया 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 देख सकते हूं यहां से उपर से मतलब मैं सब से फहले आपको ऊपर से नजारा दिखाने के लिए उपर आ चुका हूं तो पहले आपको ऊपर से नजारा दिखाने दोगा इसका नजारा आपको देखने कि मिलेगा वैसे यहाँ पर पथा था और यह सब देख सेचते यह लगा bridh कि दिवाई जलता तुल आगे नहीं जाल सकते उधर से मदलब आपको नीचे से भाई ड्रिश दिखाएंगे को लोकोवों से जीला में आता है यह गरिया बनसे वापलोग कर नोग करे सबहों किटना दूर GU जाना साब लुक कर तो आठ किलो मीटर है जलो एक से मूर्ती बन रहा है मैं आपको थोड़ा सा पास से दिखा देता हूं मेरे को तो मतलब ठीक से पता नीचारा मेरे को स्यूंजी का प्रतिमा जैसे लग रहा है क्योंकि स्यूंजी मतलब ऐसे बैठते हैं तो मेरे को वैसी बढ़े और अच्छा मतलब सुन्दरता दिखाने के लिए तो यहां पर आप लोग देख सकते हो अगर आओगे नेश्य टाइम आओंगा ना तो मतलब यह सी मंदिर भी बन जा रहेगा तो यह और अच्छी बात है बाकी आगे चलते हैं और आगे एक द्रिश्य आपको दिखा बहुत ही मनोरम द्रिश्य हैं जो सुन्दर नाजार है यहां पर मस्त नेचर है एकदम मस्त हवाय ठंड़ ठंड़ यह सब्सीज मेरे बहुत बहुत जादा अच्छा लग रहा है अच्छी है मेरे पता ही नीचर रहा था, यहां पर देख सकते हो लिखा हुआ है मां घटा र करानी मंदिल जाने का रास्ता तो हम लोग देख सकते हो सभी के साथ में हम लोग भी जा रहे हैं और भाई दर्शन करना वाई वैसे नीचे जा रहे हैं हम लोग ऊपर नहीं जा रहे हैं नीचे देख सकते हो बहुत लोग जा रहे हैं वैसे मैं ही अक्यला नहीं जा रहा हूं तो थोड़ा भीड भी है और आप सभी को पता है कि भाई बरसाद लग चुका है सावान लग चुका है तो भीड कुछ अब बढ़ने वाला है बजार है भाई साब जड़ने देखो भाई साब यहां से थोड़ा-थोड़ा दीक रहा है अभी पूरा भी मतलब क्लियर नहीं दी लगा है तो कि सावान का महना लग चुका है बट पानी मेरे को थोड़ा से कम दग रहा है लेकिन भीड बहुत ज्यादा भाई साब आप लोग बीड देखो इतना ज्यादा विड़ वाई साब आपको क्या ही बताए देख सकते हैं आप लोग इतना भाई लोग है और भाई सब्सक्राइब देख सकते हो बूर्तियों अगे रभी है अब कर देख सकते हो सभी लोग में फूल इन जो आए कर रहे हैं यहाँ पर भई कि नाने के लिए देख सकते हैं भई पाने इतना ज्यादा गिर रहा है यह से भी अभी बर सानध का थी आभी सब्सक्राइब जाब देख सकते हो सब्सक्राइब करने के लिए जाएंगे और उपर से नजारा आपको दिखाए चुका हूं उपर से और देख सकते हैं आपको ऊपर चरना पड़ेगा यहां से थोड़ा सा खत्रा है बाती आप लोगा कर इंज्वाय करना चाहते हो तो जा सकते हो फिलहाल मैं अब यहां से स्विमिंग पूल यहां का देख सकते हो सब लोग नहार है देखो पानी अभी गंदा इसले दिख रहा है क्योंकि यहां का भई नया नया भी पानी है बरसाथ क मतलब अभी नया पानी इसकारण से कुछ पानी ऐसा दिक्रहें। यहां से पूरा पानी गिर रहा है इसको बोलते हैं घटा रहानी है दिखा देख देख सेक्टेव उपर में जो है मंदिर वहां भी आपको लेकर जाएंगे बाकि मैं आपको पहले मनुरम देश्ट दिखा देता हूं जड़ने के पास देख सेक्टेव बहुत लोग बैट हुए हैं इंजॉय कर रहा है और यहां पर बहुत लोग ओ है आप कुल आपको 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 तो जो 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 आपको जो है गटारानी का सुश्विंग पूल अगर आप लोग को नहाना रहेगा तो आप लोग वहाँ से यहाँ नहाओ यह वाला जगा अच्छा है क्योंकि वहां पर थोड़ा खत्रह है वह कहाए कि पथर वगिर है तो अगर आप लोग वहां से गिरोगे तो भई कुछ भी हो सकता है त आपको यहां दिखा दिया तो अब मैं चलता हूं थोड़ा सा नीचे तूकि मैं देख सकते थोड़ा ऊपर आ गया था तो मैं नीचे चलता हूं रखे भाल महीं यहां पर थोड़ा था थोड़ा उचाए बहुत देख न पाई भाई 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 भज गया भशिक को अगर आप लोग आते हो तो ठोड़ा साथ देख कर समाल कर चलिएगा इस भीड़ बहुत ज्यादा है क्योंकि अभी अभी ज़या पानी गीरना स्टा पर है तो अगर आप लोग आते हो तो भई यहां पर मंदिर भी भिए स्ट तो उससे मंदिर घटारानी लिखा हुआ तो आगे तो यहां से आप लोग को कुछ ऐसे देखने के लिए मिलेगा यहां पर पूरा फैमिली साथ बहुत तो यहां पर लोग आते हैं धर्शन करने माताजी का और अंजय करने लिए बहुत लगा आप लिए आप लोग लगा सकते हो और पुरापका क्रिति यह एकदम मस्त लग रहा है यहां पर देख सकते हो गने जंगलों के बीच पर भई यह घरना देख सकते हो आप लोग इसको आप लोग वाटर कॉलता हो यह है मैरे को भी बहुत ज़ादा अच्छा लगा देख सकते हो भई सब लोग चिल ला रहा है एक क्विश्ट सब्सक्राइब बहुत जाधा था तोक देख रहा है यहीं मेन मंदिर है देख सकते हैं आप लोग यहां सब आप लोग का एंटरी होगा यहीं सटीकूट बचल्टू फ्लॉग। तहां से कितना दूर है चालीस आप तहां से हो रैपूर से हो यहां पर जादा लोगों भई मैं देख रहा हूं तो रैपूर से ही है यहां पर रैपूर वाले ही ज्यादा तराते लग रहा है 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 फिल्भाल का इज में मंदीर के उपर आचका हूँ हो और यहां देख सकते हैं यह मंदीर जलोट ओर यहां से देख सकते हैं वाटर फॉल का नजारा कुछ ऐसा दिरिष्य आप लोगों को देखने के लिए garden अब पूरा गाना जंगल आप यहां पर अधर करने के लिए यहां पर आप मा घटारानी जी का दर्शन कर सकते हैं लोग का दर्शन करने का काम हो चुका है तो अब हम लोग यहां से निकलने वाले हैं बाकि आप लोग को वाटरफॉल दिखा दिया हर चीज दिखा दिया आपको माता जी का दर्शन भी करा दिया तो अब हम लोग यहां से निकलते हैं पर देख सकते हैं कुबेर महराज जी का एक और मूर्ती है देख सकते हो जहां पर एक चोटे से मंदिर पर विलाजमान है देख सकते हो माल लचमी जी जहां पर देख सकते हो माल लचमी जी का भई यहां पर मूर्ती रखा हुआ है और यह मंदिर देख सकते हो उप तुटु व्लोग तुटु व्लोग अजीव ही रखना पड़ता है क्या करें कहां से वाप लोग कहां रायपूर से हो देख सकता हूं का इस यह लोग रायपूर से भई आये हुए है तो यहां पर फिलहाल गाईज हम लोग लच्मी माता जी का दर्शन कर चुके हैं कुबेर मह लोग यहां से निकलने वाले हैं वीडियो अच्छा लगा हो है तो चैनल को सब्सक्राइब लाइफ वाग किरा सब्सीच कर देना कहां सो भाई आप लोग परसदा से आये हुए हैं देख सकते हो बहुत दूर-दूर से आ हुए है यहां पर रायपूर वाले ज्यादा तर आ लोकाल इधर के कम हैं यह लोग यह भाई लोग लोकाल है देख सकते हैं इधरी के आसपास के पर कुछ दुकाने वगएर भी हैं शॉप्स और यहां पर देख सकते हो अगर आप लोग को कुछ भाई समान वगएर खरीदना है तो आप लोग समान वगएर भी खरी सकते हो यह यहां पर हम लोग भाईया जी का कॉफी ट्राइ करने वाले हैं कि कैसे बनाते हैं वह सब अगर गाईज देख सकते हैं यहां पर एक बोड लगा हुआ है आपको मैं समझा देता हूं देख सकते हो यहां से आपको अगर घटारानी जाना है तो यह वाला रास्ता जो कच्चा नगला हुआ है यहां से आप लोग घटारानी जा सकते हो मात्र पांच किलो मीटर की दूरी पर यहां पर अपको घटारानी मिल जाएंगे वहां पर आप लोग भैpoints जाकर एंजोई कर सकते हो अभी तो यहँआ पर दो किलो मीटर पर निपर इस्थीता जत्मई माता जी का आप लोग दर्शन करना है तो यहां से आप लोग को सिधा जाना है आप लोग को रास्ते में ही मिल जाएगा मैं रास्ते से जा रहा था तो बारी सी स्टार्ट हो चुका है आप लोग को हलका हलका दीक रहा होगा यहां पर मेरा भाईक खड़ा हुआ है देख सकते हो और तो फिलाल गाइस मैं देख सकते हो यह पहन लिया हूं क्योंकि मेरे को चाहिए था थोड़ा सा सेफटी और इसको म यह पड़ा है इसको पकड़ते हैं बाकी अफिलाल यहां से अब हम लोग निकलते हैं अ कर दो गहां से अबोगे से अब लोगे से अब कार बहुते हैं अब लोगे से अब कार रहां से आए भोगे सेलाल यहां प्रूबादी और यहां